हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर संज्ञा। उससे पहले कुछ एक्टिविटी करते हैं। यहाँ पर बच्चों, आप अपने जीवन की कुछ स्थितियों से संबंधित भाववाचक संज्ञाएँ बनाइए। और संज्ञा शब्द क्या होता है? संज्ञा शब्द दो शब्दों के योग से बना होता है, सम और ज्ञा। सम का मतलब सम्यक यानी ठीक और ज्ञा का मतलब ज्ञान या पहचान। तो संज्ञा शब्द का मतलब क्या हुआ कि सम्यक ज्ञान कराने वाला शब्द या ठीक पहचान कराने वाला शब्द। तो व्याकरण में बच्चों, किसी भी वस्तु, प्राणी, स्थान या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। यहाँ पर जैसे बंगाल में जन्मे रविंद्रनाथ ठाकुर विश्व प्रसिद्ध कवि, लेखक, साहित्यकार और कलाकार थे। गीतांजलि काव्य ग्रंथ पर उनको विश्व प्रसिद्ध नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। तो यह पुरस्कार करने वाले वे प्रथम भारतीय थे। तो इस उदाहरण में बच्चों, बंगाल क्या है? वो जगह का नाम है। रविंद्रनाथ ठाकुर ये व्यक्ति का नाम है। कवि, लेखक, साहित्यकार, कलाकार, ये क्या है? ये सब जातिवाचक संज्ञा है। और गीतांजलि एक पुस्तक का नाम है और भारतीय यह एक भाववाचक संज्ञा है। तो इस तरह से किसी भी प्राणी, वस्तु, स्थान, भाव या अवस्था के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद, संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। सबसे पहले व्यक्तिवाचक संज्ञा के बारे में पढ़ते हैं। बच्चों, जो शब्द किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान विशेष का बोध कराते हैं, यानी किसी पर्टिकुलर चीज के बारे में बताते हैं, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे व्यक्ति का नाम कोई भी हो सकता है, जैसे कृष्ण, सरस्वती, मीनू, भगत सिंह, शिवम, कोई भी, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा। वस्तु किसी भी चीज का नाम, जैसे महाभारत, रामायण। स्थान का नाम किसी भी जगह का नाम, जैसे नैनीताल, हैदराबाद, मध्य प्रदेश। जातिवाचक संज्ञा होती है जब किसी संज्ञा शब्द से किसी समूह का, पूरे या जाति का पता चलता है, उसको जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पुस्तक, बालक, देश, नदी। तो ये जातिवाचक संज्ञा के दो भेद होते हैं, द्रव्यवाचक और समुदायवाचक संज्ञा। तो द्रव्यवाचक संज्ञा होती है जिससे किसी पदार्थ या द्रव्य का बोध हो, जैसे मिट्टी, पानी, लोहा। समुदायवाचक संज्ञा होती है जिस संज्ञा शब्द से किसी भी समूह या पूरे समुदाय का पता चले, जैसे भीड़, कक्षा, टोली। अगली होती है भाववाचक संज्ञा। तो जिस संज्ञा शब्द से किसी वस्तु या व्यक्ति के गुण, दोष, भाव या दशा का पता चले, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे प्यास, मिठास, हंसी, बचपन। कुछ संज्ञा शब्द मूल रूप से ही भाववाचक होते हैं, जैसे सत्य, दया, ज्ञान, जन। अब हम व्यक्तिवाचक संज्ञा का जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग पढ़ते हैं। बच्चों, कई बार व्यक्तिवाचक संज्ञा का प्रयोग जातिवाचक संज्ञा की तरह किया जाता है। किसी कभी कभी क्या होता है, किसी व्यक्ति के जो गुण होते हैं, वो उसका पर्यायवाची बन जाता है। जैसे कि भ्रष्टाचारी नेताओं में हरिश्चंद्रों की कमी नहीं है। अब वैसे तो देखो, हरिश्चंद्र जो है वो सत्यवादी हैं तो यहाँ पर हरिश्चंद्र और ये विभीषण तो देश को बचा, बेच डालेंगे। तो जबकि हरिश्चंद्र और विभीषण मूल रूप से क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, लेकिन इन्हें ईमानदार और गद्दार व्यक्तियों के लिए इनका प्रयोग किया गया है। अब हम कुछ जातिवाचक संज्ञाएँ होती है जिनको व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग करते हैं। जब कोई जातिवाचक संज्ञा किसी व्यक्ति विशेष के लिए प्रयोग की जाती है तो वो जातिवाचक होते हुए भी व्यक्तिवाचक बन जाती है। जैसे कि पंडित जी ने विवाह संपन्न कराया। अब यहाँ पे क्या है, पंडित जी जातिवाचक संज्ञा है। पंडित जी भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। अब यहाँ पर पंडित जी जो हो गए वो व्यक्तिवाचक हो गए, क्योंकि यहाँ पर पंडित जी से मतलब जवाहरलाल नेहरू से है। अब भाववाचक संज्ञाओं की रचना किस तरह से की जाती है? बच्चों, पाँच तरीके से भाववाचक संज्ञा बनाई जाती है। जातिवाचक संज्ञा से, सर्वनाम से, विशेषण से, क्रिया से और अव्यय से। तो सबसे पहले जातिवाचक संज्ञा से किस तरह भाववाचक संज्ञा बनाते हैं? जैसे वकील जातिवाचक संज्ञा, इससे क्या बनेगा? वकालत, बूढ़ा से बुढ़ापा, नारी से नारित्व। अब सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा किस तरह बनाई जाती है? जैसे स्व है सर्वनाम, तो स्वत्व, मम से ममत्व या ममता कह सकते हैं, अपना से अपनापन, विशेषण से भाववाचक संज्ञा जैसे कृतज्ञ से कृतज्ञता, मीठा से मिठास, प्रतापी से प्रताप। क्रिया से भाववाचक संज्ञा जैसे चिल्लाना से चिल्लाहट, गाना से गान, दौड़ना से दौड़। अव्यय से भाववाचक संज्ञा बनाना जैसे एक से एकता, देर से देरी, धिक से धिक्कार, शीघ्र से शीघ्रता। Thank you.